In the name of Allah the most gracious the most merciful. चौथी जमात के प्यारे बच्चों, मैं Nazir Ahmad Khatana, government upper primary school Mir Maqam Bala Awara से आपकी खिदमत में इंग्लिश का लेसन नंबर तीन, जिसका नाम है Ladakh the land of passes लेके हाजिर हूँ। बेटा, आज इस चैप्टर की ये दूसरी क्लास है। ठीक, पहले मैं इसकी मॉडल रीडिंग करूँगा, आप सुनोगे, फिर उसके बाद मीनिंग समझाने की कोशिश करूँगा और आप समझने की कोशिश करोगे। देखो बेटा, कल हमने पढ़ा था यहाँ तक, यानी कि इसका ये पैरा पढ़ा था। आज पढ़ते हैं next para. The world's largest glacier called Siachen adds to the beauty of this amazing land. This glacier is 72 kilometers long. देखो बेटा, पहले दिन हमने पढ़ा था कि जो ये Ladakh है ये एक ऊँचा मकाम है, यहाँ की कुछ पहाड़ियाँ हैं जिनकी बुलंदी बहुत ही ऊँची है और उन बुलंदियों की वजह से यह Ladakh जाना जाता है। जैसे कि हमने ये देखा था हिमालयन हिमालयन the Zanskar Ladakh के काराकोरम है। अच्छा, इसी तरह से सस्सर माउंटेन है। ठीक बेटा, तो ये बहुत ऊँचे ऊँचे माउंटेन हैं। आज हम ये देखते हैं कि world's largest glacier called Siachen, दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर, लंबा ग्लेशियर, लार्जेस्ट ग्लेशियर, जिसका नाम है Siachen। Adds the beauty of this amazing land. This glacier is 72 kilometre long. के ये ग्लेशियर दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। <clears throat> ये इस Ladakh की खूबसूरती में और भी बढ़ावा करता है। ये लंबा कितना है ये ग्लेशियर? 72 किलोमीटर। ठीक। This decreases temperature in Ladakh. The temperature in Dras dips to 050 degree Celsius. कि ये Ladakh की खूबसूरती में और इजाफा करता है, लेकिन ये क्या काम करता है? Decreases temperature in Ladakh. Ladakh का दर्जे हरारत जो है उसको ये कम कर देता है ये ग्लेशियर। ठीक, ग्लेशियर मतलब बर्फ है, पहाड़ी है। किसकी पहाड़ है? पहाड़ी है, बर्फ की पहाड़ बनी हुई है वहाँ पे। ठीक, एक बहुत बड़ा पहाड़ बना हुआ है, बर्फ की पहाड़ी मतलब। तो ये उस खूबसूरती में इजाफा तो करता है, लेकिन दर्जे हरारत वहाँ का ये कम कर, इतना कम कर देता है कि जो द्रास का इलाका है उसका टेम्परेचर गिर के माइनस फिफ्टी हो जाता है। ठीक, अब देखा बे, देखो बेटा कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे तो कोहरा लगता है, लेकिन माइनस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस हो जाए, आप खुद सोचो कि क्या होगा वहां पे। Through a mountain range one can find many roads between the mountains which makes Ladakh the land of passes. Mountain तो है, पहाड़ तो वहां पे है, लेकिन पहाड़ियों के बीच में से ही रोडें गुजरती हुई दिखाई देती हैं, तो उसी वजह से कहा जाता है लैंड ऑफ पासेस कि वो जमीन इधर उधर लैंड ऑफ पासेस है, उसमें से रोड पास होते हैं। Let's learn about two let's learn about two specialities of Ladakh, Gurgur and monasteries. कि दो Ladakh की और स्पेशलिटी स्पेशल चीजों के बारे में पढ़ें, गुरगुर एंड मोनेस्ट्रीज, कि इनके बारे में देखें ये क्या चीजें हैं। Ladakh food is adapted to the harsh climate conditions of the place. Ladakh की जो गजा है कि वो अडाप्ट की जाती है, यानी जो गजा वहां पे खाते हैं, यानी कि अगर सर्दियों में कोई सर्द गजा खाएंगे तो जिस्म और ठंडा हो जाएगा, लेकिन अडाप्ट है, यानी वहां के मौसम, वहां के दर्जे हरारत के मुताबिक ही वो गजा बनी हुई है। फिर जिस्म को इसी तरह से बना दे। Gurgur is a famous tea, a unique drink. वहां की एक चाय है जिसका नाम गुरगुर है, वो एक फेमस मशहूर टी है, यूनिक अजनबी टी है। Without which the trip of Ladakh is incomplete. उस चाय के बिना Ladakh का दौरा करना नामुकम्मल होता है। आज के लिए बेटा इतना ही, तो यहां से आगे दूसरी मर्तबा फिर पढ़ेंगे। खुदा हाफ़िज़।